दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको double diode के बारे में सारे जानकारी देने वाला हूँ। सारी जानकारी का मतलब ये होता है कि दोस्तों कि ये जो हमारा double diode है कहाँ पे और कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इस double diode को हम कैसे चेक कर सकते हैं, और अगर ये double diode ख़राब हो जाए और हमें सेम नंबर का double diode मार्केट से ना मिले तो उस समय हमें कैसे दूसरे equivalent double diode को लगाना है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों हर एक S M P S power supply के अंदर double diode लगा होता है, चाहे वो S M P S power supply किसी भी चीज़ के अंदर लगा हुआ है, उसके अंदर एक ना एक double diode जरूर लगा होता है। चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस double diode के बारे में सबसे पहले बेसिक जानकारी दे देता हूँ कि double diode आपको किस तरीके से और कहाँ पे देखने को मिलता है। देखिए दोस्तों हमने एक पेपर और पेन ले लिया हूँ दोस्तों, और यहाँ पे मैं आपको बताने जाऊँगा कि एक्चुअल में double diode काम कैसे करता है। तो देखिए दोस्तों double diode का जो अंदर का जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसे होता है। तो हमारा दो diode एक double diode के अंदर लगा होता है। दो diode कैसे लगा होता है दोस्तों ये भी आप देख लीजिए। सबसे पहले हमारा क्या होता है कि एक diode को इस तरीके से लगा होता है। आपको सभी को पता होगा कि diode को दे, देखने में हमें कुछ इस प्रकार से मिलता है। एक साइड हो, होता है हमारा एनोड और दूसरे साइड होता है हमारा कैथोड। इस साइड एनोड और इस साइड कैथोड। और उसके बाद दोस्तों और एक इस यहाँ पे diode लगा होता है जो कि इस तरीके से लगा होता है। तो इस diode का जो एनोड साइड होता है ये इस इधर होता है और कैथोड इधर होता है, और यहाँ से बीच में से हमारा एक पिन निकलती है। तो ये होता है एक नंबर पिन, दो नंबर पिन और उसके बाद हमारा तीन नंबर पिन। तो ऐसे दोस्तों double diode के अंदर कुछ स्ट्रक्चर होता है, यानी कि दो diode को जोड़ के एक diode आईसी बनाया जाता है। अब सभी लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ जाती है कि क्या हम इसको आईसी बोल सकता हूँ या नहीं, क्योंकि दोस्तों जो लोग नया नया टेक्नीशियन फील्ड में आते हैं तो उन लोगों को मतलब आईसी के बारे में जो लेग्स वाला आईसी होता है मानता है कि उसी को आईसी मानता है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। आईसी उसी को बोला जाता है जिसके अंदर एक से ज़्यादा कंपोनेंट्स रहता है, उस चीज़ को आप जो है आईसी बोल सकते हो। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी का मतलब होता है। इसीलिए जो भी कंपोनेंट्स के अंदर आपको एक से ज़्यादा कंपोनेंट्स मिले तो उसको आप आईसी बोल सकते हो। तो उसी के हिसाब से हम इस double diode को भी आईसी कह सकता हूँ, क्योंकि इसके अंदर दो diode लगा हुआ है, एक से ज़्यादा कंपोनेंट्स है, इसलिए इसको आईसी कह सकता हूँ। तो देखिए दोस्तों फॉर बेटर एग्जांपल के लिए मैंने एक double diode यहाँ पे बना के रखा हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो, ये जो हमारा diode आप देख रहे होंगे, तो हमने दो diode लगाया हूँ, एक और दो। तो ये हमारा एक नंबर पिन, दो नंबर पिन, हमारा तीन नंबर पिन। तो ये किस लिए दोस्तों लगाया जाता है double diode को पावर सप्लाई के अंदर, ये थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको बहुत ही आसानी से सब कुछ क्लियर हो जाए। देखिए दोस्तों हमारा जो कोई भी पावर सप्लाई के अंदर S M P S power supply के अंदर जो मतलब एक चॉपर ट्रांसफार्मर लगा होता है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे चॉपर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, चाहे वो कोई भी पावर सप्लाई क्यों ना हो, एक ना एक चॉपर ट्रांसफार्मर जरूर लगा होता है। यहाँ पे देखिए इसके अंदर भी चॉपर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है।
इसके अंदर भी चॉपर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। तो इस चॉपर ट्रांसफार्मर के आउटपुट में चाहे हम इसको अगर आपको एग्जांपल के तौर पे देंगे तो यहाँ पे देखिए इसका जो आउटपुट में भी दो diode लगा हुआ है और ये दो diode कैसे काम करता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, हमारा जो एसी सिग्नल होता है वो कैसे होता है, कैसे दिखता है एक्चुअल में। तो हमारा जो एसी सिग्नल होता है, कुछ एसी सिग्नल का जो स्पेक्ट्रम होता है कुछ इस प्रकार का हमें देखने को मिलता है। तो ये एक साइकिल हो गया, ये होता है एसी सिग्नल। तो एसी को जब हम डीसी में कन्वर्ट करता हूँ तो उस समय हमें diode की जरूरत पड़ता है। मिनिमम आपको दो diode की जरूरत पड़ेगी एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये जो चॉपर ट्रांसफार्मर होता है हमारे पावर सप्लाई के अंदर, तो इसके आउटपुट में भी हमें कुछ इस प्रकार का जो है स्पेक्ट्रम देखने को मिलता है। अगर हम डिजिटली देखने जाएंगे तो इस इस तरीके का हमें सिग्नल्स जो है चॉपर ट्रांसफार्मर के आउटपुट में देखने को मिलेंगे। ये हमारा दो साइकिल हो गया और इस जो सिग्नल है AC signal, digital AC signal इसको बोल सकते हो। तो इस डिजिटल एसी सिग्नल को इस तरीके का डीसी सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए schottky diode यूज़ किया जाता है। क्या क्या diode? schottky, जो कि ये जो double diode आप देख रहे होंगे इसके अंदर भी schottky diode इस्तेमाल किया गया है। और ये हमारा schottky diode है जो कि S M P S power supply के आउटपुट में लगा होता है, वो सारे के सारे schottky diode होता है। कहीं कहीं पावर सप्लाई के अंदर इस तरीके का दो diode हमें लगा के देखने को मिलता है और किसी किसी पावर सप्लाई के अंदर हमें इस तरीके का double diode आईसी देखने को मिलता है। तो ये double diode का कारण है दोस्तों लगाने का। तो इस एसी सिग्नल को इस डीसी में कन्वर्ट करने के लिए इस double diode को जो है इस्तेमाल किया जाता है। कैसे? देखिए जो हमारा जो double diode है इस तरीके से लगाया जाता है, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी ड्रॉ करके दिखा, फिर से एक बार आपको दिखा देता हूँ कि कैसे हमारा double diode लगाया जाता है। तो ये हमारा double diode दोस्तों लगाया। तो हमारा जो पहला ये जो आप एसी सिग्नल देख रहे होंगे ऊपर के, ये सिग्नल को जब हमारा पॉजिटिव यानी कि पॉजिटिव जब हाफ साइकिल हमारे से diode से इधर से अंदर जाएगा तो इसका भी जो आउटपुट जो है हमें यहाँ से मिलेगा कुछ इस तरीके से। और जब हमारा इस नेगेटिव हाफ साइकिल है, इस नेगेटिव हाफ साइकिल हमारा इस diode के जरिए ये एक साथ लगा होता है, तो हमारा जो इस नेगेटिव हाफ साइकिल है इसका भी इस तरीके से आते हैं दोस्तों। तो हमें जो इसका diode के जो आउटपुट में जो है इस तरीके से हमें सिग्नल देखने को मिलता है, जो कि हमारा प्योर डीसी सिग्नल नहीं होता है, कुछ इस तरीके का हमें सिग्नल्स देखने को मिलता है जो कि एक रिपल्स हो जा रहता है। और इस रिपल्स को क्लियर करने के लिए आउटपुट में एक एक कैपेसिटर भी लगा होता है। ये जो हमारा कैपेसिटर है इस कैपेसिटर को लगाया जाता है। ये कैपेसिटर का काम क्या होता है कि सिग्नल को फिल्टर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो आप सिग्नल देख रहे हो दोस्तों, ये हमारा प्योर डीसी सिग्नल नहीं है, ये है पल्सेटिंग डीसी सिग्नल। इस पल्सेटिंग डीसी को प्योर डीसी में कन्वर्ट करने के लिए एक कैपेसिटर को लगाया जाता है और कैपेसिटर के आउटपुट में हमें प्योर डीसी मिलता है, जो कि लगभग हर एक power supply SMPS power supply के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए इस पावर सप्लाई की अगर बात करें तो इस पावर सप्लाई के अंदर अगर हम ढूँढने जाएंगे कि double diode कहाँ पे लगा हुआ है, तो यहाँ पे देखिए इसका double diode यहाँ पे लगा हुआ है, जिसका नंबर भी अगर हम पता करने जाएंगे तो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है कि M B R F two zero one zero zero C T P. तो इसके ऊपर जो नंबर लिखा होता है दोस्तों, इस नंबर का मतलब क्या होता है ये भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। सबसे पहले कुछ एग्जांपल देख लीजिए कि हमें किस किस टाइप के पावर सप्लाई के अंदर double diode देखने को मिलता है। तो ये देखिए एक LCD का, LED का, LCD का पावर सप्लाई है, इसके अंदर भी double diode लगा होगा। देखिए यहाँ पे double diode आईसी के जगह पे हमें यहाँ पे दो schottky diode लगा हुआ है, जो कि इसका भी काम सेम है लेकिन इसका भी काम सेम है। ये दोस्तों लगाया जाता है जो पावर सप्लाई का जो स्ट्रक्चर है उसको और भी ज़्यादा कंप्लीट मतलब छोटा करने के लिए ये लगाया जाता है। देखिए दोनों अलग अलग diode को लगाया है, कितना स्पेस जो है ये कवर कर रहा है। लेकिन अगर छोटा सा इस तरीके का double diode लगा देंगे आईसी तो ये मतलब छोटा सा जगह पे हो जाएगा, इसके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। और एक मैं आपको इसका बेनिफिट्स बता देता हूँ कि देखिए अगर आप इस तरीके से double diode लगाओगे तो इसके साथ आप जो हीट सिंक जो है इसके साथ अटैच नहीं कर सकते हो।
और देख सकते
लेकिन अगर आप double diode का आईसी लगाओगे तो double diode आईसी के साथ आप हीट सिंक लगा सकते हो, क्योंकि ये देख सकते हो ट्रांजिस्टर टाइप का है, तो इसके साथ बहुत ही आसानी से आप जो हीट सिंक लगा के आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसका क्या होता है, रिलायबिलिटी और इसका एफिशिएंसी भी ज़्यादा हो जाती है जब इसके साथ आप हीट सिंक लगा दोगे। लेकिन इस तरीके का diode के साथ हमारा हीट सिंक लगाना मुश्किल हो जाती है। उसके बाद दोस्तों और एक दिखा देता हूँ, ये हमारा छोटा सा पावर सप्लाई, यहाँ पे देख सकते हो double diode लगा हुआ है, लेकिन ये सिर्फ दो diode को लगाया गया है। ये double diode है लेकिन ये ज़्यादा हाईली वाट के पावर सप्लाई के अंदर इस्तेमाल नहीं होता है, तो इसलिए दो diode लगाया गया है। उसके बाद अगर हम इस तरीके का पावर सप्लाई की बात करें तो इसके अंदर भी एक double diode लगाया गया है दोस्तों। उसके बाद और भी हमारे पास जो है पावर सप्लाई है, इसके अंदर भी double diode लगा होगा, इसके नीचे हीट सिंक लगा हुआ है। इस हीट सिंक के नीचे यहाँ पे इस साइड हमारा आउटपुट है, तो इस आउटपुट में आपको double diode देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे लगा हुआ है, आप देखिए। उसके बाद दोस्तों अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे देखिए हमारा जो इनपुट साइड है, ये हमारा इनपुट साइड, तो यहाँ पे हमारा ट्रांजिस्टर या मॉसफेट लगा हुआ है और हमारा जो double diode है यहाँ पे लगा हुआ है, ये देख सकते हो double diode, देख सकते हो ये double diode लगा हुआ है। और उसके बाद दोस्तों और एक हमारे पास पावर सप्लाई है और इसके अंदर देख सकते हो double diode आईसी के जगह हमें ये दो diode लगाया गया है। तो इस तरीके से दोस्तों पावर सप्लाई को तैयार किया जाता है। तो आप बात कर लेते हैं कि हमें अगर किसी भी power supply SMPS power supply के अंदर इस तरीके का diode खराब हो जाए और वो diode मार्केट से ना मिले तब हम क्या करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों आपको इसका जो नंबर आप देख रहे होंगे इसके ऊपर लिखा हुआ है XA2202 और दूसरे के ऊपर जो लिखा हुआ है दोस्तों ये लिखा हुआ है W2156। तो सबसे पहले आपको इंटरनेट पे जाना होगा और इसका डेटा सेट download करना होगा और आपको देखना होगा कि ये जो diode है ये कितने वोल्टेज का है और कितने एम्पेयर का है। चलिए इसको भी चेक करने का तरीका आपको इसी वीडियो के अंदर दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपके मोबाइल के अंदर जाना है और उसके बाद आपको जो है अपना जो क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो जल्दी से मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों एक नया जो पेज है उसको क्रिएट कर लेना है। और यहाँ पे नया पेज को ओपन करने के बाद ये जो हमारा आईसी के ऊपर double diode आईसी के ऊपर नंबर लिखा हुआ है एक्स, उसके बाद ये टू टू ज़ीरो टू, ये लिख के आपको डेटा शीट लगाना पड़ेगा। D A T A S H W T data sheet लग गया दोस्तों। उसके बाद आपको एंटर कर देना है और जैसे ही आप एंटर करोगे दोस्तों यहाँ पे देखिए X A two two zero three और G two two zero two सभी का आपको डेटा शीट देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे जीरो टू लिखा हुआ है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे हमने जीरो थ्री लिख दिया हूँ तो इसको टू लिख देता हूँ और उसके बाद सर्च करता हूँ। देखिए इसका जो डेटा शीट है वो हमारे सामने आ चुका है। तो इसका डेटा शीट को सबसे पहले हम download करेंगे। यहाँ पे देखिए download का ऑप्शन आ चुका है तो हम इसको download करेंगे और download करने के बाद हम एडोब एक्रोबैट पे ओपन करेंगे और देखेंगे कि इस diode का देखिए सेम टू सेम diode जैसे मैंने आप लोगों को बताया, इसका जो सिंबल वगैरह सब कुछ आ गया है, कौन सा एनोड है, कौन सा कैथोड है और कौन सा एनोड है, सब कुछ आ चुका है। और उसके बाद इसका जो diode के सभी जो वोल्टेज और एम्पेयर के बारे में लिखा हुआ है। देखिए दोस्तों इस जो diode है double diode है, इसका जो वोल्टेज कैपेसिटी है 200 वोल्ट, यानी कि 200 वोल्ट तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर एम्पेयर की बात करें तो 20 एम्पेयर तक इसको कम पे ले सकते हो। तो ये दोस्तों 20 एम्पेयर का एक double diode है। तो अगर आप इसके जगह पे कोई भी दूसरा diode लगाने जा रहे हो तो 20 एम्पेयर से कम नहीं होना चाहिए। आपको सेम नंबर का स्कॉटी schottky diode नहीं मिल रहा है तो आपको दूसरा जो schottky diode है वो 20 एम्पेयर से ज़्यादा लगाना पड़ेगा। अगर इस तरीके का diode की बात करें तो दोस्तों तो ये पाँच छः सात यानी कि 10 जो एम्पेयर से कम ही होता है और 10 एम्पेयर से ज़्यादा जब आपको कोई भी पावर सप्लाई के अंदर इस्तेमाल करना होता है schottky diode तो उस समय आपको इस तरह का आईसी को इस्तेमाल करना होता है। तो हमारे पास दोस्तों 30 एम्पेयर 40 एम्पेयर का भी schottky diode अवेलेबल है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको सारे कितने कितने मतलब एम्पेयर का schottky diode हमारे पास अवेलेबल है, schottky diode और उसके साथ साथ schottky diode का जो आईसी होता है सब कुछ आपको दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। उसके बाद दोस्तों और दूसरे जो हमारा diode है इसका भी नंबर आपको एक बार सर्च करके दिखा देता हूँ कि आखिर जो ये कितने एम्पेयर का है और कितने वोल्टेज का है ये भी हमें पता चल जाए। तो इसके ऊपर जो लिखा हुआ है W two one five six data set हम इसको सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों डेटा सेट लिखा हुआ है तो इसको हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद download ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे हम download कर लेंगे। उसके बाद एडोब एक्रोबैट पे क्लिक कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा जो दूसरा diode है यानी कि schottky diode आईसी है जो कि W S two five six है, ये दोस्तों सिक्सटी वोल्ट यानी कि साठ वोल्ट तक ये काम करना पाएगा। और इसका जो एम्पेयर की बात करें तो ये पंद्रह एम्पेयर तक काम कर पाएगा। यानी कि हमारा ये जो diode है ये साठ वोल्ट और पंद्रह एम्पेयर पे काम कर सकता है मैक्सिमम। और यहाँ पे ये जो हमारा diode है ये 200 वोल्ट और 20 एम्पियर तक काम कर सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपने diode को इस्तेमाल कर सकते हो किसी भी सर्किट के अंदर। तो आप बात कर लेते हैं कि इस diode को हम चेक कैसे करेंगे। तो दोस्तों आपके पास एक मल्टीमीटर होना चाहिए, चाहे आपके पास डिजिटल मल्टीमीटर हो या एनालॉग मल्टीमीटर, उसमें कोई भी नहीं फर्क पड़ेगा, दोनों से ही ये जो मेजरमेंट का प्रोसेस है आपको हो जाएगा। तो चलिए हम इसको चेक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले आपका जो मल्टीमीटर है इस मल्टीमीटर को आपको सेट करना पड़ेगा कॉन्टिन्यूटी रेंज पर। यहाँ पे देखिए कॉन्टिन्यूटी रेंज पर रखा और उसके बाद दोस्तों हम कोई भी दो प्रोब को सबसे पहले टच करेंगे। देखिए कोई भी बीप साउंड नहीं आ रहा है, हम दोनों को टच करेंगे, देखिए बीप साउंड आ रहा है। और यहाँ पे देखिए कोई भी बीप साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि हमारा ये diode है सही है। उसके बाद अगर हम इसको चेक करेंगे इसमें भी बीप साउंड नहीं आ रहा है, मतलब ये भी diode सही है। और ये हमारा नया जो diode है शॉर्ट की, इसको भी चेक करके दिखाता हूँ, सेम प्रोसेस है, तो बीप साउंड नहीं आ रहा है, मतलब ये सही है। तो ये दोस्तों पहला प्रोसेस हो गया schottky diode को या diode आईसी को चेक करने का। दूसरी प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ कि हम जो है मल्टीमीटर को diode रेंज पे रखेंगे। यहाँ पे देख सकते हो diode रेंज पे हमने सेट करा और उसके बाद दोस्तों हम इसको इसे टच करेंगे और देखेंगे वैल्यू देखिए 0.293 दिखा रहा है, ये भी सही है। और हम इसे इसे चेक करेंगे इस तरीके से दोस्तों, ये भी सही है। आपको जो नेगेटिव वाला प्रोब है वो आपको कैथोड पे रखना होगा, क्योंकि हमारा जो double diode का बीच वाला पिन होता है वो हमारा कैथोड होता है, इसलिए हम जो ब्लैक वाला प्रोब को कैथोड में रखेंगे और पॉजिटिव को हम एनोड पे रखेंगे। देखिए 296, यहाँ पे 296, 298, तो ये हमारा सही है। उसके बाद दूसरा हम diode को चेक करेंगे, ये चेक कर लेते हैं। ये देखिए 136 और 137 6 आसपास दिखा रहा है, ये भी सही है। और उसके बाद इस diode को हम चेक करेंगे, इसको भी देख लेते हैं एक बार चेक करके। देखिए 283, 286 और 4, तो ये सारे के सारे diode है। तो दूसरा प्रोसेस आपको दिख गया। तीसरा प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ इस diode को चेक करने का। मल्टीमीटर से आपको ओहम रेंज पे सेट करना होगा अपने मल्टीमीटर को, और उसके बाद जैसे आपने जो ब्लैक वाला प्रोब है उस प्रोब को आप कैथोड पे रखेंगे और एनोड पे पॉजिटिव वायर को। देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, 7.34 ओहम दिखा रहा है, किलो ओहम दिखा रहा है, तो ये मतलब सही है। अगर कोई भी मतलब अगर ये diode खराब होगा तो यहाँ पे आपको वैल्यू नहीं दिखाएगा। 7.38 आपको दिखा रहा है किलो ओहम, ये भी सही है। हम दूसरे diode को चेक करेंगे, इसका भी हम रेजिस्टेंस चेक करेंगे कितना रेजिस्टेंस है। और दोस्तों जब ये शॉर्ट हो जाता है तो इसका रेजिस्टेंस जो कम हो जाता है और हमें शॉर्ट दिखा रहा है। देखिए 0.83 किलो ओम दिखा रहा है, ये भी सही है। और इस diode को अगर हम चेक करेंगे, एक बार भी देख लीजिए, मैं एक एक करके चेक करता हूँ। हमारा जो ब्लैक वाला पॉइंट है इस साइड होना चाहिए और जो रेड वाला प्रोब है हमारा एनोड पे होना चाहिए।
50.3 किलो ओम, ये भी सही है। और इसे दोनों diode को हम अगर चेक करेंगे तो देखिए 51.4 किलो ओम। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है double diode को चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर double diode के बारे में क्या क्या पता चला एक बार आपको बता देता हूँ।
तो इस वीडियो का।
सबसे पहले तो आपको इस double diode के बारे में ये पता चला कि ये double diode कहाँ पे और कैसे इस्तेमाल होता है। दूसरी चीज़ जो इसके बारे में आपको पता चला कि इस double diode को चेक कैसे किया जाता है। और तीसरी आपको ये पता चला कि अगर ये double diode ख़राब हो जाए किसी भी सर्किट के अंदर और सेम टू सेम और सेम नंबर का double diode हमें मार्केट से ना मिले तो उस जगह पे आप किस तरीके से equivalent double diode या schottky diode आप लगा सकते हो। तो इन सारी चीज़ के बारे में दोस्तों आपको पता चल गया है। तो फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल है double diode को लेकर तो नीचे कमेंट करके आप हमें बता सकते हो, मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना के पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों को भी पता चले इस double diode के बारे में। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.